दोस्तो जैसा कि मैंने कुछ दिन पहले आप सबको बताया था कि RCT एक ऐसा प्लेटफार्म है जहाँ पे टैलेंटेड बच्चों को दो सालते का स्पॉंसर किया जाता है और उन्हें सही कोच की निगरानी में बहुत ही अच्छा गाइडलाइन्स और ट्रेनिंग दिया जाता है ताकि बच्चे और भी मेहनत करके अपने खेल को सुधार सकें दोस्तो कुछ दिन पहले RCT ने बिलकम सिर्वनी के थ्रू टोटल 47 बच्चों को फूल किट बैग और ड्रेस देकर के सम्मानित किया था जो कि मैंने उस पूरे प्रोग्राम को अपने चैनल के थ्रू आप सब को लाइव दिखाया था और आप सब को बता दे RCT यानी Real Cricket Talent का लेगवक 10 दिनों तक जैपूर में पहला कैम्प हुआ जिसमें सारे अस्पांसर बच्चों को बहुत ही अच्छे कोच की निगरानी में बहुत कुछ सिखाया गया और दोस्तों आप सब को बता दें कि मैंने उस कैम में पूरे 10 दिन बिताया और आप सब यकिन नहीं करोगे कि वो 10 दिन किसी भी प्लेयर के लिए सबसे खास था तो दोस्तों चलिए दिखाते हैं आपको कि RCT के उस 10 दिन के जैपूर कैम में क्या क्या हुआ लेकिन दोस्तों उससे पहले आपको बता दें कि RCT ने जो भी कमिंटमेंट अपने बचों के लिए किया था उससे कहीं जादा जैपूर कैम में उन्होंने करके दिखाया है और यकीन नहीं तो इस वीडियो को ये कबार आप पूरा देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको भी RCT पर यकीन हो जाएगा तो चलिए देखते हैं कि RCT के इस कैम में क्या क्या हुआ मुपत की सब्सक्राइब उल्भ हाइब बाता है है यग कि बाता है झाल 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 तो दोस्तो उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ वाट्सेप और फेस्बुक पे सेयर जरूर करें और अगर आप भी आर्सिटी का हिस्सा बनना चाहते हैं तो रियल क्रिकेट टैलें डॉटी इन को जा करके अपना रेइस्टेशन जरूर करें तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय जवान जय किसान